गाइज अगर आपके नंबर पर भी कॉल फॉरवर्डिंग लग चुका है, जैसे आपका दोस्त आपको कॉल कर रहा है वो कॉल आपके नंबर पर नहीं आ रहा है, किसी दूसरे नंबर पर वो कॉल जा रहा है, तो आप ये पता कैसे कर सकते हैं कि किस नंबर पर कॉल फॉरवर्ड किया जा रहा है और कैसे आप कॉल फॉरवर्डिंग को ऑफ कर सकते हैं। वीडियो को कंप्लीट देखना गाइज, तभी आप समझ पाएंगे। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे FeatureTech यूट्यूब चैनल में। गाइज चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को एक लाइक जरूर करें। तो दोस्तों आइए वीडियो शुरू करते हैं। गाइज जैसे आप यहाँ सामने देख सकते हैं, यहाँ पर मैंने डायलर ओपन करके रखा है। सबसे पहले आप कैसे ये पता कर सकते हैं कि किस नंबर पर कॉल फॉरवर्ड किया जा रहा है, उसके लिए गाइज आपको क्या करना है, एक कोड यूज़ करना है स्टार हैश, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, टू वन, उसके बाद हैश टाइप कर देना है, ठीक है। जैसे आप ये टाइप कर देते हैं उसके बाद आपको कॉल कर देनी है इस नंबर पे, ठीक है। जैसे आप इसका यूज़ करेंगे तो यहाँ पर नीचे दे सकते हैं इस नंबर पर मेरी कॉल फॉरवर्ड की जा रही है, ठीक है। अब कोई भी मेरा दोस्त मुझे कॉल करता है तो वो कॉल इस नंबर पर जा रही है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, अगर आप call forwarding Off करना चाहते हैं उसके लिए गाइज आपको क्या करना है, आपने अपने डायलर पर आना है और यहाँ पर आपने टाइप करना है स्टार, ठीक है। उसके बाद गाइज यहाँ पर आपने क्या करना है, फोर वन थ्री, ठीक है, आपने ये टाइप कर देना है। उसके बाद आपको क्या करना है, इस नंबर पर कॉल कर देनी है, ठीक है।
पर call forwarding निष्क्रिय कर दिया गया है। Call forwarding has been deactivated on your number.
दे सकते हैं जो मेरे नंबर पर call forwarding थी वो बंद हो चुकी है, ठीक है। अब आपको क्या करना है, दोबारा से पता कर लेना है एक बार, ठीक है, कि बंद हुई है या नहीं हुई है। तो दोबारा से आपने क्या करना है, वही कोड आपने दोबारा से टाइप करना है स्टार हैश, ठीक है। उसके बाद टू वन फिर हैश, ठीक है, आपने ये टाइप करना है। उसके बाद दोबारा से आपने इस नंबर पर कॉल कर देनी है। तो अभी देख सकते हैं यहाँ पर वो नंबर हट चुका है, ठीक है, नॉट फॉरवर्डेड यहाँ पर लिखा हुआ आ रहा है, नॉट फॉरवर्डेड, ठीक है, और नीचे भी नॉट फॉरवर्डेड आ रहा है। पहले यहाँ पर नंबर शो हो रहा था जिस पर मेरी call forwarding की जा रही थी, ठीक है। अभी वो यहाँ से हट चुका है और जो मेरी call forwarding है वो ऑफ हो चुकी है, ठीक है। तो इसी तरीके से अगर आपके नंबर पर भी कोई call forwarding की गई है तो आप उसको इस तरीके से ऑफ कर सकते हैं। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक जरूर कर देना। FeatureTech यूट्यूब चैनल पर नए गए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। कोई प्रॉब्लम आती है तो वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर आप कमेंट कर सकते हैं, हम आपकी पूरी हेल्प करेंगे। वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।